Hello everyone, this is Shahneela and I welcome to my YouTube channel Study Edushino. कैसे हैं आप सभी लोग? आज हम लोग पढ़ेंगे मध्यकाल की कला या पोथियों की कला, ठीक है। यानी कि मध्यकाल की कला को ही पोथियों की कला कहते हैं। इसको हम लोग अच्छे से समझेंगे। इसके अंतर्गत हम लोग पढ़ेंगे pal shaili पढ़ेंगे, ठीक है, pal shaili पढ़ेंगे। इसके अलावा हम लोग पढ़ेंगे अपभ्रंश शैली पढ़ेंगे, ठीक है। लेकिन pal shaili को पढ़ने से पहले हम लोग उसके बैकग्राउंड को समझेंगे, किस तरीके से pal shaili स्टार्ट होती है, इससे पहले क्या चीज़ें रहती हैं कि pal shaili शुरू होती है। तो इन सब चीज़ों को हम लोग अच्छे से डिटेल से समझेंगे। काफ़ी चीज़ें हम लोग पढ़ेंगे लेकिन डिटेल से पढ़ेंगे। इसको भी हम लोग दो पार्ट से पढ़ेंगे। ये आपका है पहला पार्ट हो जाएगा और फिर इसका हम सेकंड पार्ट भी लाएंगे, यानी कि उसमें हम लोग अपभ्रंश शैली को पढ़ेंगे, ठीक है। तो वीडियो के साथ बने रहिए। वीडियो हो सकता है लंबा हो जाए क्योंकि सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। और मैं आपको बता दूं कि बहुत से कमेंट्स आ रहे हैं कि मैम क्लास स्टार्ट करिए, तो बिल्कुल क्लास आज से स्टार्ट हो गई। इससे पहले मैंने सिलेबस पर वीडियो बनाया था, तो अगर आपने सिलेबस ना देखा तो सिलेबस को ज़रूर देखिए, क्योंकि उसमें सारे ही टॉपिक्स को मैंने यहाँ पर बताया है कि कौन कौन से टॉपिक्स आपके tgt pgt में आते हैं, ठीक है। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो वहाँ से आप जा करके देख लीजिएगा। और इसके अलावा आप पीडीएफ के लिए तो पीडीएफ आपको Study Edushino Telegram channel है उस पर मिल रही है, तो वहाँ पर जाकर ज्वाइन कर लीजिए, सारी पीडीएफ आपको मिल जाएंगी, ठीक है। तो सिलेबस वाला भी पीडीएफ मैंने वहाँ पर सेंड कर दिया है। इसके अलावा इस क्लास का भी वीडियो यानी क्लास होते मतलब कंप्लीट होने के बाद उसके बाद मैं सेंड कर दूंगी नेक्स्ट डे, ठीक है। चलिए मध्यकाल की कला में हम लोग पोथियों की कला में पढ़ेंगे। देखिए मध्यकाल के अगर हम टाइम पीरियड की बात करें तो 650 से लेकर के 1550 तक के इसका टाइम पीरियड रहता है। 650 से लेकर के 1550 तक के इसका टाइम पीरियड रहता है, ठीक है। इसको क्या है दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, पूर्व मध्यकाल और उत्तर मध्यकाल, ठीक है। तो मध्यकाल का अगर पूरा टाइम पीरियड पूछे तो 650 से लेकर के 1550 ईस्वी आपको याद रखना है, एडी यहाँ पर है, ईसा पूर्व नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर 650 से लेकर के 1550 तक के मध्यकाल का टाइम रहता है। कला के पॉइंट ऑफ व्यू से सारी चीज़ें हम लोग देख रहे हैं, जिसको क्या है दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, पूर्व मध्यकाल और उत्तर मध्यकाल। पूर्व मध्यकाल की अगर बात करें तो इसका टाइम रहेगा 650 से लेकर के 1000 ईस्वी तक के, यानी कि 1000 ईस्वी तक के आपका पूर्व मध्यकाल का टाइम रहता है। पूर्व मध्यकाल के अंतर्गत ही हम लोग क्या पढ़ेंगे, pal shaili पढ़ेंगे। उत्तर मध्यकाल की अगर हम बात करें तो इसका टाइम कितना रहेगा, 1000 से लेकर के 1550 तक के इसका टाइम रहता है, जिसके अंतर्गत हम लोग क्या पढ़ेंगे, अपभ्रंश शैली पढ़ेंगे, ठीक है। पूछ लिया जाता है pal shaili आपके पूर्व मध्यकाल में आएगी या उत्तर मध्यकाल में आएगी, तो बिल्कुल आपको याद रखना pal shaili आपके पूर्व मध्यकाल, पाल पूर्व मध्यकाल और अपभ्रंश आपका उत्तर मध्यकाल, ठीक है। काफी चीजें इस तरीके से पूछ ली जाती है, तो आपको समझ के सारी चीजें करनी है, ठीक है। तो ये चीजें आपको यहाँ पर क्लियर हुई। तो छह सौ पचास से एक हज़ार पूर्व मध्यकाल, एक हज़ार से पंद्रह सौ पचास उत्तर मध्यकाल, पूरा आपसे पूछे तो छह सौ पचास से लेकर के पंद्रह सौ पचास तक के हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा देखिए आप जब pal shaili से पहले अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको पता है जो आपके जनता वगैरह आपने पढ़ी होंगी तो भित्ति चित्रण चलता था। लेकिन होता क्या है कि सातवीं शताब्दी के बाद भारत में भित्ति चित्रण की जो परंपरा क्या है कमज़ोर पड़ने लगी। अब यहाँ पर देखिए पहले जो चित्रकार होते थे, पहले जो आर्टिस्ट थे, ठीक है, तो वो क्या है बड़े कैनवस पर, बड़े बड़े क्षेत्र पर, बड़े धरातल पर काम करते थे।
लेकिन उसके बाद क्या है, जो जो गुफाओं, जो भित्ति चित्रण वाला जो काम था उसमें क्या है, थोड़ी सी क्या है मतलब मतलब उसकी जो परंपरा थी कमज़ोर पड़ने लगी। लेकिन उसका रीज़न क्या था, किस वजह से ऐसा हुआ, क्या रीज़न था, तो उसका मुख्य रीज़न क्या था, राज्यों का बनना व राजनीतिक अस्थिरता। यानी कि क्या है, राज्यों में क्या है, चीज़ें गड़बड़ जाने लगी, यानी कि जो राजा थे, जो छोटे छोटे जो राजा थे अपना राज वो संभालते थे, तो उस पर उन्होंने ज़्यादा गौर नहीं किया, ध्यान नहीं दिया। इस वजह से यहाँ पर मेन रीज़न पूछा जाए तो राज्यों का बनना व राजनीतिक अस्थिरता जहाँ पर मेन रीज़न था कि यहाँ पर भित्ति चित्रण क्या है, कमज़ोर पड़ने लगी। ठीक है, अभी आगे और चीज़ें हम लोग डिस्कस करेंगे। फिर हम बात करें, देखिए ये गिरावट कहाँ कहाँ आती है, तो ये गिरावट हमें उत्तर भारत, पश्चिम भारत, ठीक है, दक्षिण पूर्व भारत और मध्य भारत में प्रभावी रूप से देखने को मिलती है। यानी कि यहाँ पर उत्तर भारत के क्षेत्र में अगर हम देखें, पश्चिम भारत में देखें, दक्षिण भारत में देखें, दक्षिण पूर्व भारत में देखें या मध्य भारत में देखें, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जो भित्ति चित्रण की जो परंपरा है काफ़ी कमज़ोर पड़ने लगी। तो उसका मैंने रीज़न बता दिया, छोटे छोटे जो राज्य थे तो उनमें जो है क्या आपस में बहुत ज़्यादा द्वेष होने लगा, आपस में लड़ाई वगैरह होने के, जिसकी वजह से इस पर क्या है आर्टिस्ट का, यानी कि इससे राजाओं का ज़्यादा ध्यान नहीं गया। क्योंकि कोई भी जो कला होती है, अगर बड़े स्तर पे कोई भी लेवल, बड़े स्तर पे कोई भी काम किया जाता है तो वहाँ के जो राजा महाराजा जो होते हैं, जो वहाँ के शासन चलाने वाले जो लोग होते हैं, उनका जो है सपोर्ट मिलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। ठीक है, तो इस तरीके से यहाँ पर हुआ। ठीक है, तो उत्तर भारत, पश्चिम भारत, दक्षिण पूर्व भारत और मध्य भारत में यहाँ पर प्रभावी रूप से यहाँ पर गिरावट आती है। लेकिन लेकिन सुनिए, मुख्यतः चित्रण में, यानी कि मुख्यतः जो चित्रण वाला काम है, यानी कि जो भित्ति चित्रण वाला काम है, उसमें गिरावट आती है। लेकिन मूर्तिकला, वास्तुकला का जो विकास है वो क्रमागत चलता रहता है। ये सिर्फ गिरावट आपको भित्ति चित्रण में देखने को मिलती है, लेकिन इसके अलावा अगर हम मूर्तिकला की बात करें, वास्तुकला की बात करें, तो वो आपका विकास जो क्या है लगातार चलता रहता है। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं चित्रण की गिरावट में चिन्ह में। अब देखिए कैसे हमें पता चला गिरावट, जैसे कि हम लोगों ने सित्तनवासल गुफा पढ़ी थी और एलोरा गुफा पढ़ी थी। तो सित्तनवासल गुफा आपकी जाहिर सी बात है कौन से है अपनी पूर्व मध्यकाल, अभी मैं बताऊंगी सित्तनवासल गुफा का टाइम पीरियड क्या है, एलोरा गुफा, सारी चीज़ें मैं यहाँ पर डिस्कस करूंगी थोड़ा सा। हाँ, पूरी गुफा सित्तनवासल नहीं पढ़ाऊंगी क्योंकि सित्तनवासल गुफा आप पढ़ चुके हैं, मैंने आपको सारी ही गुफाएं यहाँ पर आ, सारी ही गुफाएं यहाँ पर पढ़ा रखी है, प्ले लिस्ट में जाएंगे आपको सारी चीज़ें वहाँ पर मिल जाएंगी। जो चित्रण की गिरावट के चिन्ह हमें सित्तलवासन, सित्तनवासल गुफा और एलोरा गुफा के जो द्वितीय स्तर के जो भित्ति चित्रण में दिखाई पड़ने लगे थे, वहां पर जो है मतलब चित्रकारों ने क्या है मतलब उसमें गिरावट आ गई थी। चित्रकारों को जो काम देकर के ऐसा लग रहा था कि हाँ अब उसमें ज़्यादा नहीं रहा। ठीक है, भित्ति चित्रण की ये परिपाटी राजनीतिक उथल पुथल, अभी मैंने यहाँ पर बताया आपको कि यहाँ पर राजनीतिक अस्थिरता यानी कि भित्ति चित्रण में क्या हुआ, भित्ति चित्रण की ये परिपाटी राजनीतिक उथल पुथल की वजह से पोथी चित्रण का रूप धारण कर ली। अब एक चित्रकार हो, वो बड़े धरातल पे काम करता हो, उसको एक छोटा सा कैनवस दे दिया जाए, कागज़ दे दिया जाए, पोथी दे दिया जाए या ताड़पत्र दे दिया जाए, तो जाहिर सी बात है उसमें क्या है कुछ कमी आ जाएगी, क्योंकि उसका हाथ जो किस पे सेट है, बड़े कैनवस पे सेट है, यानी कि बड़े धरातल पे, कैनवस मतलब बड़े धरातल पे सेट है, और उसको एकदम से कोई छोटी चीज़ दे दी जाए तो वो क्या है उसमें कोई ना कोई कमी आ ही जाएगी। तो यही इसके साथ हुआ।
जब चित्रकारों को बड़ा क्षेत्र ना मिलकर के छोटे क्षेत्र पर जब वो आ जाते हैं तो वो क्या है, उसमें इतने ज़्यादा दक्ष नहीं हो पाए। इसी वजह से आपको पता है pal shaili, अपभ्रंश शैली के जो चित्र हैं वो बहुत ज़्यादा क्या है, अच्छे नहीं बने, बहुत ज़्यादा जकड़न वाले बने हैं। pal shaili की अगर बात करें तो वो तो फिर भी गनीमत थे और अपभ्रंश शैली ने तो बिल्कुल रिकॉर्ड ही तोड़ दिया था, ठीक है, गुड्डे गुड़ियों का हाल वहाँ पर हो गया था, ठीक है। तो अभी चीज़ें देखेंगे। भित्ति चित्र की परिपाटी राजनैतिक उथल पुथल की वजह से पोथी चित्रण का रूप धारण कर लेती है, ठीक है। पूर्व मध्यकाल की अगर बात करें, पूर्व मध्यकाल में जैसे कि बादामी गुफा भी आपकी पूर्व मध्यकाल में ही आती हो सकता है क्वेश्चन पूछ ले बादामी गुफा यहाँ पर पूर्व मध्यकाल में आएगी उत्तर मध्यकाल। तो देखिए यहाँ पर 650 से लेकर के 1000 ईस्वी तक के पूर्व मध्यकाल का टाइम रहता है। तो देखिए बादामी गुफा का टाइम पीरियड क्या था, लगभग इसका जो है इनके चित्रकारों का काफ़ी वेरिएशन इसमें है। देखिएगा बादामी गुफा आपको समझ में आ जाएगा। फिलहाल जो टाइम पीरियड आपको याद रखना है पाँच सौ पाँच सौ अठहत्तर से लेकर के पाँच सौ उन्यासी तक के इसका टाइम पीरियड बादामी रहता है। तो इसी के अंतर्गत देखिए इसका भी टाइम पीरियड आ जाता है। शीतल वत्सल गुफा का है आठवीं शताब्दी से लेकर के नवीं शताब्दी, यानी कि यहाँ पर भी सातवीं आठवीं शताब्दी है, ठीक है, यहाँ पर भी सातवीं आठवीं नवी, सातवीं आठवीं नवीं शताब्दी है और यहाँ पर भी है। तो यहाँ पर भी शीतल वासल के जो बाद के चित्र हैं वो क्या है, पूर्व मध्यकाल के अंतर्गत ही आएंगे, ठीक है। एलोरा गुफा भी देखिए, एलोरा गुफा भी आपकी चौथी शताब्दी से शुरू होकर के बारहवीं शताब्दी तक रहती है, ठीक है, चौथी शताब्दी से शुरू होकर के बारहवीं शताब्दी तक रहती है। तो जाहिर सी इसके भी जो सेकंड स्तर के जो चित्र हैं वो भी क्या है, पूर्व मध्यकाल के अंतर्गत ही आते हैं। तो इस तरीके से आपको याद रखना है कि बादामी गुफा है, सित्तलवासल गुफा है, एलोरा गुफा है, वो किस काल की मानी जाएंगी, किस काल में, अगर काल दोनों पूर्व मध्यकाल उत्तर मध्यकाल दोनों में से ऑप्शन दिया हो तो आपको पूर्व मध्यकाल ही लगाना है। क्लियर है। इसके बाद हम देखते हैं इस युग की चार प्रतिनिधि, यानी कि जो आपका मध्यकाल था, जो आपका, जो आपका मध्यकाल यानी कि पोथियों की कला जो आप पढ़ रहे हैं, तो उसमें हम देखेंगे यहाँ पर मुख्य रूप से चार शैली, मुख्य रूप से चार शैली, अभी बताएंगे चार शैली कैसे, ठीक है। इस युग की चार प्रतिनिधि शैली रही हैं, जिनमें क्या है, pal shaili, जैन शैली, अपभ्रंश शैली और गुजराती शैली, ठीक है। pal shaili यहाँ पर एक अलग पढ़ेंगे, फिर बाद में देखिए जो जैन शैली है, अपभ्रंश शैली है और गुजराती शैली है, ये क्या है, एक ही है। इन तीनों में काफ़ी सिमिलरिटीज़ थी, इस वजह से इनको क्या है, एक कैटेगरी में रखा गया है, लेकिन अलग-अलग विद्वानों ने इनका अलग-अलग नाम दिया है, वो भी सारी चीज़ें हम लोग एक एक करके डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मुख्य रूप से चार प्रतिनिधि शैली रही, जिनमें क्या है, pal shaili, जैन शैली, अपभ्रंश शैली और गुजराती शैली है, ठीक है। इन चारों शैली में इतनी समानता थी, यानी कि चारों ही शैलियों में इतनी ज़्यादा समानता थी कि उनको पृथक करना, उनको अलग करना, उनको कैटेगराइज्ड करना बहुत ही मुश्किल था, ठीक है। इनका उपयुक्त नामकरण, अब उनका नाम क्या रखा जाए, तो इसमें भी काफ़ी लोगों ने विवाद किया कि काफ़ी लोगों का अलग-अलग व्यूज़ थे, अलग-अलग मत थे कि उसका नाम आखिर होना क्या चाहिए। इस विवाद के कारण निम्न शैली के अंतर्गत स्पष्ट किया गया, यानी कि आगे हम देखेंगे किस वजह से किसका नाम क्यों कैसे पड़ा, ठीक है। जैसे pal shaili है तो उसका नाम pal shaili कैसे पड़ा, जैन शैली अगर अपभ्रंश शैली को जैन शैली कहा गया तो जैन शैली क्यों कहा गया, अपभ्रंश शैली क्यों नाम दिया गया, गुजराती शैली क्यों नाम दिया गया। तो इस तरीके से सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पर देखेंगे। इस वीडियो में हम लोग सिर्फ क्या देख रहे हैं, pal shaili देख रहे हैं। जैन शैली, अपभ्रंश शैली और गुजराती शैली एक ही शैली है, ठीक है।
क्योंकि आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से समझनी है। यहाँ पर हम लोग को जैसे कि विद्वान ने अपना अपना मत दिया है वो उस तरीके से नहीं, हम लोग को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ें देखनी है। क्लियर है? आगे हम लोग चलते हैं, तो इतना आपको समझ में आ गया होगा। आगे देखिए, अब यहाँ पर देखिए हुआ क्या था कि क्या मतलब राजनीतिक उथल पुथल मैंने बताया कि हुआ क्या था। देखिए जो स्थानेश्वर के सम्राट हर्ष, ठीक है, स्थानेश्वर के सम्राट हर्ष और गौड़ के राजा शशांक के पश्चात, यानी कि लड़ाई वगैरह होती है लगभग, यानी कि उसमें क्या है, लोग जो है पहले होता क्या था, जो राजा का लड़का उसी का लड़का उसी का लड़का, उस तरीके से चीज़ें बनती थी। तो काफ़ी लोगों में मतलब क्या है, थोड़ा सा मतलब लोग क्या है, जनता क्या थी, नाराज़ थी, ठीक है। तो स्थानेश्वर सम्राट हर्ष व गौड़ के राजा शशांक के पश्चात लगभग 100 वर्षों तक बंगाल की शासन व्यवस्था बिगड़ रही थी, ठीक है, बिगड़ रही थी, ठीक है। सन 730 740 ईस्वी के मध्य बंगाल की जनता ने क्या कर दिया, विद्रोह कर दिया, यानी कि काफ़ी जनता परेशान थी इन राजाओं से, जिसकी वजह से बाद में क्या है, जनता ने विद्रोह कर दिया। और फिर एक जो है गोपाल नाम का राजा, गोपाल नाम का आदमी था, ठीक है, गोपाल नाम का जो व्यक्ति था उसको क्या है, बंगाल का नया राजा घोषित कर दिया गया। समझ में आया? बंगाल की जनता ने गोपाल नामक व्यक्ति को चुनकर अपना राजा घोषित कर लिया। इस प्रकार बंगाल में शांति व पाल राजवंश की स्थापना हुई। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि अगर आपसे पूछा जाए बंगाल की जनता ने किसे, यानी कि अगर पूछा जाए पाल वंश का प्रथम शासक कौन था, तो यहाँ पर गोपाल यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन आपका ये बना कि पाल वंश का प्रथम शासक कौन हो जाएगा, तो गोपाल यहाँ पर हो जाएगा। एक तो क्वेश्चन आपका ये बन गया, सारे ही पॉइंट आपको याद रखने हैं, ठीक है। इस प्रकार बंगाल में शांति और पाल राजवंश की स्थापना हुई, ठीक है। तो पाल राजवंश की स्थापना हुई, जिसका प्रथम शासक कौन हो जाएगा, गोपाल यहाँ पर प्रथम शासक के रूप में जाना जाता है। राजा गोपाल जो बंगाल के पाल वंश का प्रथम शासक था, ठीक है, ये जो मैंने आपको यहाँ पर बता दिया, क्लियर हुआ। तो बंगाल का जो है मतलब सारी चीज़ें लड़ाई झगड़ा होने के बाद किसको राजा बनाया गया, गोपाल नाम का एक व्यक्ति था जिसे क्या है पाल राजवंश का प्रथम राजा घोषित किया गया। क्लियर। नेक्स्ट हम बात करते हैं पाल वंश की चित्रकला। अब देखते हैं, अब यहाँ पर बात आई पाल वंश की चित्रकला के बारे में हम देखते हैं, ठीक है। काफ़ी लंबा ये टॉपिक है, काफ़ी लंबा क्या मैंने बहुत ही डिटेल में बनाया है, इस वजह से ये लंबा है। चीज़ें आपको अच्छे से याद हो जाए इस वजह से मैंने इसको काफ़ी डिटेल में लिखा है और चीज़ें आपको समझ में भी आ रही होंगी। चीज़ें अगर आपको समझ में आ रही हैं तो ज़रूर आप सेशन को ज़रूर लाइक करिएगा। लाइक करने से मुझे अंदाज़ा हो जाता है कि हाँ जो चीज़ें जा रही हैं वो बहुत अच्छी जा रही हैं, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर आपको सी, सीधे या चीज़ें याद रखनी, ठीक है। चलिए पाल वंश की चित्रकला की अगर हम बात करें तो पाल वंश की चित्रकला में देखिए यहाँ पर मैंने बताया कि जो पाल शासक थे, जो पाल शासक यानी पहला शासक तो गोपाल ही था, तो जो पाल शासक थे वो क्या है, बौद्ध धर्म को मानने वाले थे। किस धर्म को मानने वाले थे? बौद्ध धर्म को मानने वाले थे, यानी कि बौद्ध धर्म में जो है इस आ, क्या कह सकते हैं, आस्था रखने वाले थे, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए पाल वंश का जो है, सॉरी pal shaili, पाल वंश में ही pal shaili, pal shaili का अगर टाइम पीरियड पूछे तो बिल्कुल आपको याद रखना है, pal shaili का टाइम पीरियड याद रखना है 730 से लेकर के ग्यारह सौ ईस्वी याद रखना है। अब यहाँ पर पूर्व मध्यकाल में मत चले जाइएगा, पूर्व मध्यकाल का टाइम देखिए यहाँ पर समझिए, पूर्व मध्यकाल का आपका टाइम कितना रहता है, 650 से लेकर के ग्यारह सौ, सॉरी, एक हज़ार ईस्वी तक रहता है, ठीक है। 650 से लेकर के 1000 ईस्वी तक के पूर्व मध्यकाल का टाइम रहता है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए पाल शैली का टाइम पीरियड क्या है, तो 730 से लेकर के ग्यारह सौ सत्तानवे तक रहता है, ठीक है। ऐसा नहीं कि बिल्कुल 650 में जैसे स्टार्ट हो वैसे ही आपकी पाल शैली स्टार्ट हो गया, तो ऐसा नहीं हो सकता ना। तो 730 से लेकर के ग्यारह सौ सत्तानवे तक के आपका पाल शैली का टाइम पूछा जाए तो आपको यही वाला टाइम बताना है। थोड़ा थोड़ा इधर उधर अलग अलग बुक में हो सकता है, वो अलग की बात है, लेकिन आपको लगभग आपको यही टाइम याद रखना है। पाल जो शासक थे वो किसके, किस धर्म को मानने वाले थे, तो बौद्ध धर्म को मानने वाले थे। पूरे भारत के बंगाल, अब ये जो जो ये मतलब जो, क्या कहते हैं, जो ये पाल, जो पाल शैली थी वो कहाँ कहाँ पर थी, तो आपको पता है बंगाल हो जाएगा, बिहार हो जाएगा, नेपाल, मुख्य रूप से बंगाल, मुख्य रूप से आपको याद रखना है बंगाल, ठीक है, बिहार, ठीक है, नेपाल, यानी कि मुख्य रूप से कहाँ पर थी, बंगाल, बिहार, नेपाल। इसके अलावा हालांकि उत्तर प्रदेश में भी थी और उड़ीसा में भी थी, लेकिन मुख्य रूप से आपको पूछा जाए तो आपको बंगाल और बिहार ही, बंगाल, बिहार, नेपाल को ही याद रखना है। तीनों में से अगर पूछा जाए तो बंगाल को आपको याद रखना है, ठीक है। पूरे भारत के बंगाल क्षेत्र में पाल राजाओं का शासनकाल में आठवीं शती से, ठीक है, आठवीं शताब्दी से चित्रण की एक नई परिपाटी, अब 730 है ना, तो सात के बाद 30 आ गया ना, तो 30 के बाद कौन सी शताब्दी हो जाएगी, आठवीं शताब्दी हो गई ना। तो यहाँ पर आठवीं शताब्दी से चित्रण की एक नई परिपाटी का जन्म हुआ, जिसे हम क्या है, पाल शैली के नाम से जाने जानते हैं, ठीक है। अब पाल शैली क्यों नाम पड़ा ये भी हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है, पाल ही शैली क्यों नाम पड़ा, ठीक है। तो यहाँ पर एक नई जो है चित्रण की एक पद्धति, नई चित्रण की एक परिपाटी शुरू होती है, जिसको क्या नाम दिया गया, उसको नाम दिया गया पाल शैली के नाम से बुलाया गया, ठीक है। ये शैली पो, पोथी चित्रण के नाम से भी जानी जाती है, ठीक है, क्योंकि पोथियों में चित्रण हुआ है इस वजह से उसको क्या बोलते हैं, पोथी चित्रण को, पोथी चित्रण के नाम से भी जानते हैं। क्वेश्चन आपका पूछा जाएगा पोथी चित्रण की शुरुआत कब से हुई, तो आपको याद रखना है पाल वंश से हुई, ठीक है, यानी कि पाल शैली से हुई या मध्यकाल से हुई या पूर्व मध्यकाल से हुई, इस तरीके से आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो आपको ऐसे ही याद रखना है। आपका पूछा भी गया था शायद टीजीटी में, ठीक है। तो यहाँ पर पोथी चित्रण के नाम से जानी जाने वाली कौन सी हो जाएगी, तो वो आपकी पाल शैली ही हो जाएगी शुरुआत। फिर हम बात करें, देखिए सबसे पहले यहाँ पर मैंने बताया संस्थापक कौन था, गोपाल था। देखिए इसमें क्या कौन को इतने मैंने आठ लिख रखे, लेकिन इसमें याद किसको किसको करना है वो मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। तो सबसे पहले आपको याद रखना है कि जो पाल वंश का संस्थापक के रूप में, यानी कि जो आपकी लड़ाई वगैरह होने के बाद एक गोपाल नाम का व्यक्ति था जिसको क्या है राजा बनाया गया था, तो पाल वंश के संस्थापक कौन हो जाएंगे, गोपाल हो जाएंगे, ठीक है। कौन हो जाएंगे, गोपाल, आपको याद रखना है। फिर इसके बाद गोपाल का पुत्र कौन था, धर्मपाल। उसके बाद कौन राजा बनता, धर्मपाल, ठीक है। तो ये गोपाल का पुत्र था धर्मपाल, गोपाल। और फिर धर्मपाल के बाद याद याद करना है आपको देवपाल। देखिए यहाँ पर समझिए, रुकिए जरा सा, समझिए, देखिए यहाँ पर सबसे पहले आएंगे गोपाल। गोपाल का बेटा कौन सा हो जाएगा? धर्मपाल। और धर्मपाल का बेटा कौन हो जाएगा? देवपाल। और देवपाल का बेटा कौन हो जाएगा? नारायणपाल। और नारायणपाल का बेटा कौन हो जाएगा? महिपाल। और महिपाल का बेटा कौन हो जाएगा? जयपाल हो जाएगा, ठीक है। फिर इसके बाद जयपाल का बेटा कौन हो जाएगा? विग्रहपाल हो जाएगा। तो इतने यहाँ पर शुरुआत के आपको ऐसे याद रखने हैं।
और अगर आपसे पूछा जाए अंतिम शक्तिशाली शासक कौन था तो रामपाल याद रखना है, और अंतिम शासक कौन था तो मदनपाल याद रखना है, ठीक है।
तो ये आपको अच्छे से याद रखना है। अब इसमें किसको किसको याद रखना है मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले आपको संस्थापक याद रखना है, पाल वंश के संस्थापक कौन हो जाएगा, तो यहाँ पर गोपाल को याद रखना है। इसके अलावा धर्मपाल और देवपाल और महिपाल, इन्होंने चित्रकला के रूप में ज़्यादा काम किया है, तो इसलिए धर्मपाल को आपको याद रखना है, देवपाल को आपको याद रखना है, महिपाल को याद रखना है। अब धर्मपाल में क्या चीज़ याद रखनी है, सबसे पहले आपको याद रखना है कि धर्मपाल ने एक विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। कहाँ की थी? भागलपुर में की थी, ठीक है। भागलपुर कहाँ पड़ता है? तो ये बिहार में पड़ता है। भागलपुर कहाँ पड़ेगा? तो बिहार में। तो धर्मपाल ने, मैंने आपको इसकी ट्रिक बताई थी, मैंने ट्रिक, ट्रिक बताई थी, हाँ कहाँ की थी? गंगा के किनारे की थी। तो मैंने एक ट्रिक ये बताई थी कि धर्मपाल जो है जाहिर सी बात धर्म को मानने वाला है, तो धर्म को मानने वाला होगा तो ज़रूर वो गंगा के किनारे जाएगा, गंगा के किनारे यानी कि गंगा में ज़रूर जाएगा। तो इस तरीके से मैंने आपको बताया था। तो धर्मपाल जाहिर सी बात धार्मिक टाइप का इंसान हो गया, जिसने क्या है एक विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की, यानी कि उसको धर्म को सीखने के लिए या एजुकेशन ग्रहण करने के लिए, शिक्षा ग्रहण करने के लिए उसको एक विद्यालय की ज़रूरत पड़ी। तो इस तरीके से उसने क्या किया, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की। कहाँ पर की थी? तो भागलपुर। अब भागलपुर आपको अच्छे से पता है बिहार में पड़ता है, ठीक है। इसके अलावा क्या कि ओदांतपुरी, सोमपुरी विहार, ठीक है, ओदांतपुरी सोमपुरी विहार जिसके उत्तरी बंगाल में इसकी स्थापना की। अब देखिए यहाँ पर आपको पता है एक चैत्य होता है, एक विहार होता है। मैंने आपको कई बार बता रखा है चैत्य क्या होता है, विहार क्या होता है। देखिए चैत्य यहाँ पर अगर बौद्ध धर्म की बात करें, क्योंकि आपको पता है पाल वंश के संस्थापक जो थे, सॉरी पाल वंश के जो जितने भी राजा थे वो क्या है, बौद्ध धर्म को मानने वाले थे, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो एक होता है चैत्य हो जाएगा और दूसरा क्या हो जाता है विहार। तो यहाँ पर उन्होंने विहार की स्थापना की। चैत्य क्या होते हैं, यानी कि बौद्ध धर्म में जहाँ पर पूजा वगैरह की जाती है उसको बोलते हैं चैत्य बोलते हैं, और जहाँ पर बौद्ध भिक्षु रहते हैं उनको क्या बोलते हैं, विहार बोलते हैं। तो चैत्य क्या हो गया, एक तरीके पूजा स्थल हो गया, यानी कि ये क्या हो गया, पूजा स्थल हो गया। क्वेश्चन पूछा जाता है, याद रखिएगा। हो सकता है यहाँ पर ऐसे कैंडिडेट हो जो नए हो, उनको चीज़ें ना पता हो, इस वजह से मैं एक बिल्कुल बेसिक लेवल से चीज़ें यहाँ पर आ, सारी चीज़ें मैं यहाँ पर क्लियर करूँगी, ठीक है। और विहार की अगर बात करें तो विहार एक तरीके से क्या कह सकते हैं, एक जैसे कि हॉस्टल वगैरह होते हैं तो हॉस्टल ही इसको समझ लीजिए, ठीक है। तो ये या क्या है, जो बौद्ध भिक्षु थे वहाँ यहाँ पर क्या है रहते थे, ठीक है। तो इस तरीके से आपको याद रखना है जिन्होंने विहार की स्थापना की वो कौन थे, धर्मपाल थे, ठीक है। कौन सा नाम क्या था, उदानपुरी और सोमपुरी। क्वेश्चन ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसी वजह से मैं इतना यहाँ पर डिस्कस कर रही हूँ, ठीक है। फिर इसके बाद देवपाल की बात करें तो देवपाल में क्या होता था, सर्वश्रेष्ठ चित्रकला के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे अच्छी चित्रकला के लिए आपको याद रखना है देवपाल को, लेकिन सबसे अधिक, ठीक है, कभी कभी देखिए किसी के टाइम में बहुत अच्छी होती है और किसी किसी के टाइम में बहुत ज़्यादा होती है।
ठीक है, तो इस तरीके से आपको याद रखना है कि सबसे सर्वश्रेष्ठ चित्रकला के लिए किसके शासनकाल को जाना जाता है, देवपाल को जाना जाता है। फिर यहाँ पर नारायण पाल को इतना आपको नहीं पढ़ना, बस इतना पढ़ना नारायण पाल किस वंश के हो जाएंगे, तो यहाँ पर पाल वंश के। किस शैली से रिलेटेड है, तो आपको याद रखना है pal shaili से रिलेटेड है। महिपाल की बात करें तो ये क्या है, प्रतिभाशाली शासक थे, ठीक है, जिन्होंने चैत्य, अभी मैंने आपको बताया चैत्य क्या होता है, पूजा स्थल, चैत्य मूल, मूल गंगकुटी, ठीक है, धर्मराज का स्तूप, ठीक है, अधिकांश यानी कि इन सब चीज़ों का इन्होंने निर्माण कराया। चैत्य, मूल गंगकुटी और धर्मराज का स्तूप, इसका निर्माण किसने कराया, महिपाल ने कराया, ठीक है। यहाँ पर मैंने आपको बताया जो ये देवपाल थे, तो देवपाल के टाइम में सबसे सर्वश्रेष्ठ काम हुआ चित्रकला का, और जबकि सबसे ज़्यादा पोथियाँ किसके टाइम में बनी, तो वो महिपाल के टाइम में बनी। ये क्वेश्चन देखिए यहाँ पर जब आप दोनों ही आपके देखिए जाहिर सी बात है आपका जब क्वेश्चन आएगा तो आपका देवपाल भी वहाँ पर रखा होगा और महिपाल भी रखा होगा, तो आप वहाँ पर कंफ्यूज हो सकते हैं, तो चीज़ों को आप अच्छे से समझिए, ठीक है। तो आप कैसे समझेंगे, देखिए देव, देव का मतलब यहाँ पर देवता ले लिया। अब भाई देवता जो होगा वो कैसा होगा, सर्वश्रेष्ठ होगा, ठीक है। तो सर्वश्रेष्ठ चित्रकला किसके टाइम में हो जाएगी, देवपाल। ऐसे याद रखिए, समझ के याद करिए, अपने दिमाग में थोड़ा सा हिंट बनाइए, ठीक, ठीक है। यानी कि जो देवता होगा, जो देव, देवता होगा, ठीक है, देव होगा, देवता होगा, तो जाहिर सी बात है वो क्या होगा, सर्वश्रेष्ठ होगा, उसके में कोई कमी नहीं होगी। तो सर्वश्रेष्ठ चित्रकला किसके टाइम में हो जाएगी, देवपाल के हो जाएंगे। जबकि महिपाल, अब जब एक याद हो गया तो दूसरा तो आपको याद ही हो जाएगा, महिपाल के टाइम में सबसे ज़्यादा पोथियाँ बनी थी, ठीक है। इसके बाद हमने जयपाल बता दी, महिपाल का बेटा ही जयपाल था और जयपाल का बेटा कौन था, विग्रहपाल तृतीय था, ठीक है। नेक्स्ट सेशन पे, नेक्स्ट स्लाइड पे हम लोग चलते हैं pal shaili का नाम कर। अभी मैंने आपको बताया pal shaili को कई नामों से बुलाया जाता है, जैसे कि इसको नाग शैली भी कहा जाता है, ठीक है, इसको यहाँ पर क्या कहते हैं पूर्वी शैली भी कहा जाता है, इसके अलावा इसको बिहारी शैली भी कहा जाता है। तो अलग अलग लोगों ने अलग अलग तरीके से इसका नामकरण किया है। अब कैसे क्या किया अभी बताती हूँ। देखिए यहाँ पर देखिए, अगर हम बात करें लामा तारानाथ जो तिब्बत के इतिहासकार थे, ठीक है, यानी कि तिब्बत के इतिहासकार लामा तारानाथ, तिब्बती इतिहासकार, ऐसे याद करना, तिब्बती इतिहासकार लामा तारानाथ ने लिखा है सत्रहवीं सातवीं सॉरी सत्रहवीं नहीं सातवीं शताब्दी के पश्चिम भारत में, अभी क्या सातवीं शताब्दी के पश्चिम भारत में जिस चित्र शैली का निर्माण हो उससे भिन्न नवीं शताब्दी के पूर्वी भारत बंगाल में एक नवीन चित्र शैली का उदय हुआ। अब देखिए यहाँ पर कह रहा है उससे अलग, तो नवीं शताब्दी के पूर्वी भारत में, पूर्वी भारत में, ठीक है, बंगाल में एक नवी चित्र शैली का उदय होता है जो पूर्वी शैली कहलाई, ठीक है। क्या शैली कहलाई, पूर्वी, क्योंकि इसका निर्माण कहाँ हुआ, इसका उदय कहाँ हुआ, तो भारत के पूर्वी साइड में हुआ, ठीक है, पूर्वी क्षेत्र में हो। इसी वजह से लामा तारानाथ का कहना था इसका नाम क्या होना चाहिए, पूर्वी शैली होना चाहिए। क्या नाम होना चाहिए, पूर्वी शैली होना चाहिए। क्यों? क्योंकि इसका जो एक ये जो शैली थी वो कहाँ पर पनपी थी, तो पूर्वी भारत में पनपी थी, इस वजह से इसका नाम क्या होना चाहिए, पूर्वी शैली होना चाहिए, ठीक है। इतना समझ में आया? तो ये सब चीज़ें आपको याद रखनी। इसके अलावा अगर आपसे पूछ लिया जाए नाग शैली नाम किसने दिया, तो नाग शैली भी नाम किसने दिया है, तो वो भी लामा तारानाथ ही हो जाएंगे, वो भी आपको याद रखना है। तो नाग शैली यहाँ पर मैं लिखती हूँ, एक मिनट रुकिए, ठीक है, तो नाग शैली और पूर्वी शैली किसने कहा है? तो लामा तारानाथ ने कहा। ठीक है, तो पूर्वी शैली प्लस नाग शैली दोनों नाम किसने दिए हैं? तो लामा तारानाथ। और ये आपका क्वेश्चन पूछा जाता है, तो यहाँ पर आप ये पॉइंट बना के, जितने भी मैंने पॉइंट लिखे वो सभी आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, आपको पता है अच्छे से। आपने पुराने सेट पेपर देखेंगे तो आपको चीज़ें मिल जाएंगी अगर आपने तैयारी की होगी। ठीक है, तो इस तरीके से यहाँ पर आपको समझ में आ गया। तो पूर्वी भारत बंगाल में एक नवी नवीन चित्रशैली का उदय होता है, तो इस तरीके से आपको याद रखना है। तो यहाँ पर हालांकि नवी दिया है, तो यहाँ पर बल्कि होना कौन सा चाहिए, यहाँ पर आठवीं नवी। देखिए आठवीं नवी यहाँ, क्योंकि आपका जो pal shaili है सात सौ तीस से लेकर के ग्यारह सौ सत्तानवे तक की रहती है ना। pal shaili आपकी क्या है, ग्यारह सौ तीस से लेकर के, यहाँ पर मैं लिखती हूँ ग्यारह सौ तीस से लेकर के, आ, एक मिनट रुकिए, साफ साफ लिखती हूँ जिससे कि आपको समझ में आए। ठीक है, pal shaili का मैंने अभी टाइम पीरियड क्या बताया, सात सौ सात सौ तीस से लेकर के ग्यारह सौ सत्तानवे तक इसका टाइम पीरियड रहता है, किसका, pal shaili का रहता है। ठीक है, तो इस वजह से इस वजह से यहाँ पर नवी दे दिया गया है ना, तो भाई जाहिर सी बात सातवीं आठवीं है, फिर नवी है, फिर दसवीं, इस तरीके से आएगा। तो इससे भिन्न नवी शताब्दी के पूर्व, अब उन्होंने ऐसा कहा है, लामा तारानाथ की यहाँ पर बात हो रही है। पूरी भारत में, पूरी भारत कहाँ, पूरी भारत में बंगाल में एक नवी चित्रशैली का उदय होता है, इसी वजह से इसका नाम पूर्वी शैली यहाँ पर कहलाई, क्योंकि पूर्वी भारत में। लेकिन ये नाम भी उचित ना लगा, क्योंकि pal shaili को सम, समुन्नत करने वाले केवल पाल राजा थे। ठीक है, अतः पूर्वी शैली से उनका योगदान प्रकट नहीं हो रहा है, क्योंकि मैंने बताया पाल जो शैली है वो पूर्ण रूप से जो पाल राजा थे उन्होंने विकसित किए। अगर इसका नाम हम पूर्वी शैली दे, दे देंगे तो जाहिर सी बात पाल राजा को कोई कहाँ पर कुछ नाम ही नहीं हुआ। अब जाहिर सी बात है pal shaili को संरक्षण देने वाले पाल राजा थे, और पाल राजा का अगर नाम ना आए तो, तो पाल राजा क्या हो जाएंगे, गुस्सा हो जाएंगे। तो इस वजह से इसका नाम पूर्वी शैली जो है उचित नहीं माना गया, ठीक है, कुछ विद्वानों के अकॉर्डिंग। फिर यहाँ पर देखिए इसका संरक्षण किसने दिया था, पाल राजाओं ने दिया था, तो जाहिर सी बात है पाल राजाओं ने। अब देखिए दूसरे कौन से हैं, तो प्रसिद्ध कला समीक्षक हेलन रुबिसो ने इस शैली को बिहारी शैली कहा। ठीक है, क्यों कहा बिहारी शैली, क्योंकि इसका जो है मुख्य केंद्र कौन था, एक तो बिहार, वो सॉरी पहले यहाँ पर बंगाल था, बंगाल हो जाएगा, ठीक है, बिहार, ठीक है, और नेपाल, तीन आपके मुख्य केंद्र थे, हालांकि उड़ीसा उत्तर प्रदेश भी है। ठीक है, तो प्रसिद्ध कला समीक्षक हेलन रुबिसो ने इस शैली को बिहार शैली कहा, क्योंकि ये शैली बिहार, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश, नेपाल, बंगाल आदि क्षेत्रों में भी पनपी, अतः बिहारी शैली का नामकरण देकर इसे केवल मात्र बिहार से जोड़ना उचित नहीं। ठीक है, तो हेलन रुबिसो ने बिहारी शैली नाम दिया, लेकिन जाहिर सी बात है इसका इसका मतलब जो मतलब जो मतलब ख्याति थी तो बंगाल में भी थी, बिहार में भी थी, नेपाल में भी थी। तो अगर बिहार को यहाँ पर नाम दे दिया जाए तो जाहिर सी बात बंगाल की तो कोई वैल्यू ही नहीं बचेगी ना। तो इस वजह से इस चीज़ को भी क्या है खंडन किया गया, यानी कि इस नाम को भी क्या है मतलब इसका भी बहिष्कार किया गया। अतः इसका नाम क्या रखा गया, pal shaili ही सबसे उपयुक्त माना गया। यानी कि सारे सबके विचार विमर्श करने के बाद, सारा डिस्कशन करने के बाद क्या हुआ कि इसका संरक्षण किसने दिया था, पाल राजाओं ने दिया था। तो मुख्य रूप से इसका नाम क्या हो गया, pal shaili हो गया। लेकिन अगर एग्जाम में आपका बिहारी शैली पूछ लिया जाए तब भी आपको pal shaili समझना है। अगर आपको पूछ लिया जाए क्या कहते हैं नाग शैली, तब भी आपको pal shaili समझना है। इसके अलावा आपका अगर पूछ लिया जाए पूर्वी शैली, तब भी आपको यही समझना है। तो आपके नाम कौन कौन से हो गए, तो यहाँ पर मैं लिखती हूँ जिससे कि आपको यहाँ पर याद रहे, लिखना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले एक हो जाएगा आपका नाम पूर्वी शैली, ठीक है, पूर्वी शैली अभी याद हो जाएगा, बाद में भूल जाएंगे, इसलिए याद रखिए पूर्वी शैली, ठीक है, या नाग शैली, नाग शैली। इसके अलावा कौन सा नाम हो जाएगा, बिहारी शैली, ठीक है, बिहारी शैली। फिर कौन सा हो जाएगा, pal shaili. तो इस तरीके से आपको ये सारी चीज़ यहाँ पे याद रखनी है, ठीक है। पूर्वी शैली, नाग शैली किसने दिया था, लामा तारानाथ, लामा तारानाथ, ठीक है। और जबकि बिहारी शैली कौन सा हो जाएगा, रूबीसो, ठीक है। तो ये यहाँ पर याद रखना, बिहारी शैली शैली रूबीसो यहाँ पर हो जाएगा। क्लियर है। कलाकार धीमान और उसके पुत्र वित्तपाल। अब देखिए यहाँ पर कुछ कलाकार भी थे, अभी मैं बात करूंगी जय पराजय, ठीक है, ये सब आप कलाकार यहाँ पर मिलते हैं। तो कलाकार में अगर हम बात करें, यहाँ पर एक मिनट कलर चेंज करते हैं। हम्म, कलाकार धीमान और उसका पुत्र वित्तपाल। धीमान क्या थे, पिता थे, और वित्तपाल उनके क्या है, बेटे थे। इस शैली को पनपने में सहायता प्रदान की। pal shaili के तीन प्रमुख केंद्र थे, बंगाल, बिहार, नेपाल। ये मैंने आपको बता दिया, ठीक है। बंगाल, बिहार और नेपाल इसके प्रमुख क्षेत्र में आते हैं, ठीक है। इसके अलावा उड़ीसा भी अगर ऑप्शन में दिया तो वो भी आपका हो जाएगा, उत्तर प्रदेश भी दिया वो भी आपका राइट हो जाएगा। फिर आगे हम बात करें pal shaili के समस्त सचित्र ग्रंथ किससे रिलेटेड, क्योंकि पाल राजा क्या थे, बौद्ध धर्म को मानने वाले थे। तो pal shaili के समस्त सचित्र ग्रंथ बौद्ध धर्म की, अब बौद्ध धर्म के तो हैं ही, कौन सी शाखा, महायान। आपको पता है जो बौद्ध धर्म है लास्ट में क्या है, दो पार्ट्स में डिवाइड हो गया था, यानी कि सबसे पहले क्या था हीनयान और फिर क्या था महायान। तो यानी कि जो बौद्ध धर्म को मानने वाले थे तो पहले क्या है हीनयान के थे, फिर उसके बाद आगे चल कर के महायान में कन्वर्ट हो गए थे। रीज़न क्या था, देखिए जो हीनयान वाले जो लोग थे वो क्या है, समझिए पहले हीनयान, हीनयान वाले क्या थे, जो महात्मा बुद्ध के जो जो अवशेष थे, जैसे नाखून है, इस नाखून है, बाल है, इन सब चीज़ों को यानी कि कह सकते हैं जो क्या बोलते हैं उसको, निशान कह सकते हैं, यानी कि इंडिकेशन को पूजा करते थे। जबकि महायान क्या है, उनकी मूर्ति बना करके उनकी पूजा करने लगे थे, क्योंकि बौद्ध धर्म में स्टार्टिंग में मूर्ति पूजा नहीं थी, यानी कि मूर्तियों की पूजा नहीं की जाती थी। लेकिन आगे चल के जब वो संप्रदाय दो पार्ट में डिवाइड हो गया था तो महायान वाले क्या है, पूजा यानी कि मूर्ति पूजा वगैरह, यानी कि महात्मा बुद्ध की मूर्ति बनाकर पूजा वगैरह करते थे, जबकि हीनयान वाले उनके जो अवशेषों को क्या है उनकी पूजा करते थे, ठीक है। तो मेन रीजन, मेन मतलब इसमें क्या अंतर हो जाएगा, हीनयान वाले अवशेषों को मानते थे, ठीक है, और जबकि जो महायान वाले क्या थे वो क्या है, महात्मा बुद्ध की मूर्ति वगैरह बना करके पूजा करने लगे थे। तो इस तरीके से यहाँ पर याद क्या रखना है, तो यहाँ पर बौद्ध धर्म को कौन से मानने वाले थे, तो यहाँ पर हो जाएगा हीनयान। क्वेश्चन आपका पूछा जाएगा इस तरीके से महायान या हीनयान, तो आपको क्या याद रखना है, महायान याद रखना है, ठीक है। हीनयान में शायद भूल गई। पाल फिर से सुन लीजिए, pal shaili के समझ समस्त सचित्र ग्रंथ बौद्ध धर्म की बौद्ध धर्म की महायान शाखा का प्रतिनिधित्व करते हैं। जितने भी सचित्र ग्रंथ हैं, ठीक है, यानी कि इस टाइम में आपके बौद्ध धर्म के जो ग्रंथ क्या है चित्रित हुए हैं, तो यहाँ पर किस जो है शाखा से यहाँ पर इंडिके किस शाखा से मानने वाले हैं, किस शाखा के हैं, किस शाखा का प्रतिनिधित्व करते हैं, तो महायान शाखा हो जाएंगे, ठीक है, महायान शाखा यहाँ पर हो जाएगा। यहाँ पर आपको लगभग दो दर्जन यानी कि चौबीस, ठीक है, लगभग आपके दो दर्जन चौबीस सचित्र ग्रंथ मिलते हैं। किसमें? पाल शैली में लगभग आपके दो दर्जन या चौबीस जो है यहाँ पर मिलते हैं। आगे चलते हैं, इसमें क्या सबसे पहला ग्रंथ देख लीजिए, यानी कि सबसे पहला सचित्र यानी कि चित्र के साथ पहला जो है ग्रंथ कौन सा है, तो अष्टसहस्रिका प्रज्ञा पारमिता, ठीक है। तो आपको सीधे क्या याद रखना है, प्रज्ञा पारमिता को पाल शैली का प्रथम चित्रित ग्रंथ माना जाता है। इसे भारत का भी प्रथम ताड़पत्रीय चित्र माना जाता है, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। देखिए क्वेश्चन कैसे आएगा, पाल शैली का प्रथम चित्रित ग्रंथ कौन सा है, तो प्रज्ञा पारमिता आपको याद रखना है। सबसे पहले इसी पे क्या है, ताड़पत्री, ताड़ के जो पत्ते होते उस पे जो है इस पे चित्रण वगैरह हुआ है। ये ग्रंथ था, इस ग्रंथ का बहुत बार, प्रज्ञा पारमिता का बहुत बार चित्रण, बहुत बार चित्रण किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर पूछा जाए आपसे पाल शैली का प्रथम चित्रित ग्रंथ कौन सा है, तो प्रज्ञा पारमिता आपको याद रखना है। कैसा ग्रंथ है ये, तो ताड़पत्रीय ग्रंथ है, ठीक है। लेखक, इसके लेखक कौन है, तो नागार्जुन इसके लेखक है। लेखक पूछा जाए तो कौन हो जाएंगे, नागार्जुन हो जाएंगे। किसके, प्रज्ञा पारमिता के। और प्रथम बार इसका चित्रण किस शैली में हुआ है, तो पाल शैली में हुआ है, ठीक है। किससे रिलेटेड है, तो ये भी बौद्ध धर्म से रिलेटेड है, यानी कि इसमें भी महात्मा बुद्ध और जो बौद्ध भिक्षु उन सब चीज़ों का यहाँ पर जिक्र मिलता है, ठीक है। प्रथम बार चित्रण, अब देखिए इसका चित्रण मैंने कहा बहुत बार हुआ है, तो जाहिर सी बात आपको जो पहली बार चित्रण हुआ उसको आप याद रखिएगा। प्रथम बार चित्रण आठवीं शती में धर्मपाल के समय में हुआ। अभी मैंने आपको राजा बताया, तो धर्मपाल के समय में इसका पहली बार चित्रण हुआ, जो गोपाल के क्या है बेटे थे, यानी कि गोपाल पाल वंश के शासक, पहले शासक, और उसी का बेटा कौन था, धर्मपाल था। तो धर्मपाल के टाइम में सबसे पहले प्रज्ञा पारमिता का सचित्र जो है मतलब चित्र के साथ क्या है इसका चित्रण होता है, जबकि लिखा किसने था, नागार्जुन ने लिखा था, ठीक है, क्लियर हुआ। इसके अलावा अगर इससे क्वेश्चन पूछा जाता है भारत का प्रथम चित्र ताड़पत्री ग्रंथ, तो ताड़पत्री ग्रंथ भी कौन सा हो जाएगा, तो प्रज्ञा पारमिता ही हो जाएगा, क्योंकि पाल शैली में क्या है ताड़पत्र पे चित्रण हुआ है। हालांकि ताड़पत्र के अलावा यहाँ पर पट पे भी हुआ है, यानी कि कपड़े पर भी हुआ है और लकड़ी पर भी हुआ है, लेकिन मेन आपको क्या याद रखना है, ताड़पत्र यहाँ पर याद रखना है। मेन आपका किस पे हुआ है, ताड़पत्र यहाँ पर मुख्य इसकी विशेषता हो जाएगी। ताड़पत्र ही आपको क्वेश्चन में, एग्जाम में पूछा जाएगा, ठीक है। सर्वाधिक बार चित्रण इसी ग्रंथ का हुआ। यहाँ पर काफ़ी ग्रंथ मैंने अभी आप बताया कि यहाँ पे दो दर्जन के लगभग, दो दर्जन के लगभग यहाँ पर आपको ग्रंथ जो है, ग्रंथों का चित्रण हुआ है, लेकिन सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा बार किसका हुआ है, तो प्रज्ञा पारमिता का ही हुआ है। क्लियर हुआ। और किसके टाइम में इसका पहली बार चित्रण हुआ था, तो धर्मपाल के टाइम में हुआ था। ओके, नेक्स्ट हमारा है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, एक मिनट, हम्म नेक्स्ट हमारा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट स्लाइड हमारी है पाल शैली के अन्य सचित्र ग्रंथ। अब देखिए यहाँ पर प्रज्ञा पारमिता हो गई, इसके अलावा क्या क्या एग्जाम में पूछ सकते हैं, तो बौद्धिचर्याव्रत ग्रंथ भी आपका किस में आता है, तो पाल शैली में आता है। इसके अलावा बौद्धिचर्या, हाँ ये हो गया पंचशिखा, तो पंचशिखा भी किस में आता है, तो पंचशिखा भी कभी कभी नाम लिखा आता है, पंचशिखा। देखिए यहाँ पर समझिए, पंचशिखा और पंचरक्षा, ठीक है, अलग अलग बुक में अलग अलग तरीके से दिया होता है। पंचशिखा और पंचरक्षा दोनों ही किस में आएंगे, वो आपके पाल शैली में ही आएंगे। गंध व्यू ग्रंथ, गंध व्यू ग्रंथ या गदा व्यू, ठीक है, यहाँ पर गदा व्यू भी किसी में लिखा आता है, गदा व्यू, ठीक है। मैं भाई अलग अलग बुक में आता है, मैं सारी चीज़ें आपको बताती चलूँगी जिसमें कि आप बाद में कमेंट ना करें कि मैम इसका नाम ये है, ठीक है, तो इसलिए मैं पहले से चीज़ें बता बताती चल रही हूँ। पंचरक्षा ये पंचशिखा आपकी पाल शैली से हो जाएगी, ठीक है। बौद्धिचर्याव्रत ये भी किससे हो जाएगी, पाल शैली हो जाएगी। गदा व्यू या गंध व्यू ये भी किससे हो जाएगी, ये भी आपकी पाल शैली की हो जाएगी। महामयूरी ग्रंथ किसकी हो जाएगी, तो ये भी पाल शैली की हो जाएगी। साधन माला ग्रंथ ये किसकी हो जाएगी, ये भी आपकी पाल शैली की सचित्र ग्रंथ है, ठीक है, चित्रों के साथ। अब यहाँ पर देखिए पूछा जाता है बौद्धिचर्याव्रत ग्रंथ कहाँ पर संग्रहित है, तो बोस्टन म्यूजियम अमेरिका में संग्रहित है, ठीक है। गंधव्यूह ग्रंथ कहाँ है, रोरिक म्यूजियम कुल्लू में संग्रहित है, ठीक है। महामयूर ग्रंथ भारत कला भवन, ठीक है, भारत भवन भोपाल और भारत कला भवन बनारस में ये क्या है, संग्रहित है, ठीक है। तो ये वाला कहाँ पर है, ये बनारस वाला है, ये आप, आप कंफ्यूज ना हो, मैं लिख ही देती हूँ, ठीक है, तो बनारस में हो जाएगा, ठीक है। सारी पीडीएफ आपको Telegram चैनल Study Edushino उस पर आपको मिल जाएगी, तो वहाँ पर से आप जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं। चीज़ें समझ में आई तो इस तरीके से आपको ये भी याद रखना कौन सी चीज़ कहाँ पर संग्रहित है। ओके, नेक्स्ट हम चलते हैं। देखिए काफ़ी लंबा टॉपिक है तो आप हो सकता है आपको बोर लगने लगा हो तो बोर मत लगाइए, क्योंकि आप जो है क्लास को यहाँ पर लीजिए अच्छे से, क्योंकि आपके लिए सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। बहुत ज़्यादा कंपटीशन होता है आर्ट सब्जेक्ट में, आपको अच्छे से पता है, अभी आपने एग्जाम दिया होगा तो आपको पता होगा। पाल शैली के चित्रकार, अब मैंने आपको पता पाल शैली के जो मेन चित्रकार कौन थे, तो यहाँ पर आपको पांच याद रखने हैं। एक तो आपके हो जाएंगे धीमान, ठीक है, एक तो आपके हो जाएंगे धीमान, दूसरे आपके हो जाएंगे वित्तपाल। धीमान क्या थे, पिता थे, और वित्तपाल क्या थे, बेटे थे। इसके अलावा जय, पराजय और विजय, ठीक है, जय, पराजय, विजय और धीमान और वित्तपाल क्या हो जाएंगे, पाल शैली के चित्रकार में आएंगे। राजा आपसे पूछा जाए तो राजा आपको कौन से बताएं, धर्मपाल हो जाएगा, ठीक है, गोपाल हो जाएंगे। इसके अलावा अगर चित्रकार पूछा जाए तो आपको धीमान, वित्तपाल और जय, पराजय, विजय आपको याद रखना है, ठीक है। जय, पराजय, विजय का अगर नाम को आपको याद होगा तो आपको एक शैली में मैंने और बताया है, जल्दी से बताइए वो कौन सी शैली है, तो बिल्कुल आपको पता है जय, पराजय, विजय जो है तंजौर शैली और मैसूर के भी थे, ठीक है। तो तंजौर शैली में भी आपको जय, पराजय, विजय का भी नाम मिल जाता है और मैसूर शैली में भी जय, पराजय, विजय का नाम मिल जाता है, ठीक है। तो आप यहाँ पर कंफ्यूज ना होइएगा, क्लियर है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं स्टार्ट करती हूँ। देखिए सोलहवीं शती के इसी इतिहासकार, कौन से इतिहासकार, लामा तारानाथ, जो अभी मैंने बात की थी तिब्बती इतिहासकार लामा तारानाथ ने, ने लिखा है कि भारत में दो मुख्य शैलियाँ थी, एक पूर्वी शैली, दूसरी पश्चिमी शैली, ये जो हम डिस्कस कर चुके हैं। पूर्वी शैली का कार्य, ठीक है, वारेंद्र यानी कि उत्तर बंगाल, ठीक है, मध्य धर्मपाल, मैंने आपको बताया धर्मपाल देवपाल के शासनकाल में दो चित्रकार नहीं कौन से दो चित्रकार थे, एक तो धीमान थे और दूसरा कौन से, वित्तकाल थे। इसके अलावा जय, पराजय, विजय नाम के तीन कलाकार और थे। इन सभी के बनाए गए चित्रों के प्रमाण नहीं मिलते हैं। ऐसा कहा जाता है दक्षिण भारत में भी इसी शैली में काम होता है, ठीक है, यानी कि ये मैंने पूर्वी भारत की बात की, लेकिन दक्षिण भारत में भी इस शैली का काम होता है ऐसा कहा जाता है। लेकिन मुस्लिम आक्रमणों के समय वहाँ के हिंदू कलाकार भाग करके क्या है यहाँ पूर्वी भारत के अन्य स्थानों पर चले गए, ठीक है, जिसकी वजह से वहाँ पर क्या है चीज़ें कम पड़ गई, ठीक है। तो इस तरीके से आपको सारी चीज़ें याद रखनी। तीन कौन, पाँच कौन कौन से कलाकार, धीमान, वित्तपाल, जय, पराजय, विजय, ठीक है। तो पांच कलाकार आपको अच्छे से याद रखना है। ऑप्शन में आपका याद आएगा कि विजय आपकी किस शैली से रिलेटेड है, तो आपको याद रखना pal shaili. धीमान वित्तपाल किस शैली से रिलेटेड है, तो pal shaili. वहां पर आपका pal shaili भी दिया होगा, अभ्रंश शैली भी दिया होगा, फिर आप हो जाएंगे कंफ्यूज, तो आपको अच्छे से यहाँ पर समझना है। ओके, नेक्स्ट हम स्लाइड पे देखते हैं क्या है। हम्म, नेक्स्ट हमारी है pal shaili के क्षेत्र। अभी मैंने बता दिया pal shaili के मुख्य क्षेत्र कौन से, पश्चिम बंगाल हो जाएंगे, बिहार हो जाएंगे, नेपाल हो जाएंगे। इसके अलावा उत्तर प्रदेश और उड़ीसा भी इसके क्या है मुख्य क्षेत्रों में ही आते हैं। लेकिन मेन आपके कौन से हो जाएंगे, ये तीन आपको अच्छे से याद रखना है, ये तीन आपको बहुत अच्छे से याद रखना है। और ये जो शैली थी यानी कि जो pal shaili थी वो पूर्णतः क्या है भारतीय शैली थी, पूरी तरीके से क्या है भारतीय शैली थी। इस पे क्या है विदेशों का जो है प्रभाव नहीं था, ठीक है। जैसे कि आपको पता है जैसे मुगल शैली आप पढ़ते हैं तो उसमें ईरान का भी प्रभाव मिलता है ना, तो इसी तरीके से ये जो शैली थी तो पूरी तरीके से क्या है ये भारतीय शैली थी। क्लियर। आगे चलते हैं हम लोग pal shaili की शैलीगत विशेषता, यानी कि pal shaili में किस तरीके से काम हुआ है।